नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rishabh and welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Slavia या फिर Kushaq के Automatic climate control के बारे में। तो काफ़ी लोगों का जो है क्वेश्चन था कि इसके ऊपर, काफ़ी लोगों का जो है कमेंट था कि इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊँ कि Automatic climate control के कंट्रोल्स जो हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। तो शुरुआत कर लेते हैं। पहला सबसे बेसिक आपको ऑन कैसे करना है। देखिए ऑन तो वो बेसिकली हो ही जाता है जैसे ही आप गाड़ी को स्टार्ट करते हो, लेकिन ऑफ कैसे करना है, क्योंकि ऑफ का कोई भी बटन यहाँ पे जो है नहीं है। तो आपको बेसिकली जो आपका ब्लोअर का ये स्क्रोलर है इस पे जाके ये एक बारी, एक तो सबसे पीछे वाले लेवल पे जाना है which is 1, और फिर इसको एक बारी टच कर देना है तो ऑफ लिखा आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इसके अलावा ये वाला जो बार है आपका, अगर आप इस पर स्वाइप करेंगे तो आप ब्लोअर की स्पीड कम या ज़्यादा कर पाओगे। यहाँ पे अगर बात करें तो टेम्परेचर का है, टेम्परेचर की जो स्पीड है आप कम या ज़्यादा यहाँ से कर सकते हो, मतलब स्पीड नहीं सॉरी, टेम्परेचर कम और ज़्यादा आप यहाँ से कर सकते हो, which is यहाँ पे आपने अभी लो कर दिया है, इसके ऊपर अगर जाएंगे तो आप वो भी एडजस्ट कर पाओगे। उसके करेक्ट ऊपर आपको जो है एयर रिसर्कुलेशन का बटन मिलता है। एयर रिसर्कुलेशन क्या होता है बेसिकली, अगर मैं इसको ऑफ रखता हूँ तो बाहर की हवा है वो अंदर आएगी, लेकिन अगर मैं इसको ऑन कर देता हूँ तो जो है अंदर की जो हवा है वही रिसर्कुलेट होगी बार बार एसी में। तो इन सीधा सीधा सा अगर इसका आंसर निकालूँ आपके लिए तो ये है कि इसमें जो कूलिंग है वो थोड़ी सी ज़्यादा इफेक्टिव होती है अगर हम कंपेयर करते हैं इसको ऑफ करने के बाद। ये वाला जो बटन है ये आपका मोड्स का है कि हवा किस तरफ जानी चाहिए। अब ये वाला निशान जो है ये देखिए, अगर मैं इसको टच करूँगा तो ये जो है चेंज होता है, ठीक है जी। अब बात आ गई आपकी एसी की। एसी अगर लिखा रहा है ऑन है, अगर नहीं लिखा रहा तो ऑफ है। ऑटो में ये ऑटोमेटिक जैसे भी आपको एडजस्ट करके सारी चीज़ें देगा, ये ऑटोमेटिक देता है वो चीज़। अब लास्ट में अगर बात करें तो यहाँ पे फ्रंट डिफॉगर का बटन है, मतलब टच पैनल पे आपका जो है टच कर सकते हैं आप, ऑन कर सकते हैं, और ये रियर डिफॉगर का है। तो कुछ इस तरीके से सारे कंट्रोल्स जो हैं काम करते हैं इस Automatic climate control के।